पर चीज पर कैसे क्या लगेगा वेरी सिंपल स्टेट ए स्टेट बी स्टेट वन स्टेट बी युनियन टेरिटरी और फॉरें टेरिटरी ये चार चीजे हैं चार कॉर्णल में आप देखो इसको ठीक है स्टेट वन, स्टेट टू, युनियन टेरिटरी और फॉरें टेरिटरी तो कोई भी गूड्स जब एक ही स्टेट के अंदर बिकेगा तो उसके उपर एक सीजी एस्टी लगेगा और एक सीजी एस्टी लगेगा टेक्स का रेट तो एक ही डिसाइड करेगी काउंसिल मानलो एक चीजे उसके उपर 18 परसंट टेक्स का रेट जी एस्टी काउंसिल डिसाइड करती है तो 18 में से 9% automatically CGST में चला जाएगा 9% SGST में चला जाएगा अगर 28% rate है तो 14% state को चला जाएगा 14% central को चला जाएगा सिर्फ nomenclature अलग इसलिए है कि उस head में वो जाने से state और center को अलग-अलग income डारेक्ट चली जाएगी इसलिए वो नाम अलग है बट जो भी rate होगा वो single GST rate होगा उसमें से एक portion जो की central government को जाएगा उसको CGST कला जाएगा और एक portion जो state government को जाएगा उसको SGST कला जाएगा अगर आप एक state में से दूसरी state में अगर माल ले जा रहे तो फिर आपको IGST देना पड़ेगा वोट इस IGST बट इस टोटल आप CGST प्लस SGST उतना ही rate होगा जैसे मैं सपोज दर इस आइटम ओन विच 18% rate of CGST प्लस SGST is there तो 18% ही IGST होगा उतना ही rate होगा तो मैं उस goods को एक state से दूसरे state में अगर ले जा रहा हूँ तो उसके उपर मुझे 18% देना है IGST के नाम पे और वो भनने के बाद मैं जब दूसरे state में इस माल को बेचूंगा तो उस state में जो मेरी liability बनती है SGST और CGST पे करने की वो पे करने के time ये IGST का मुझे credit मिल जाएगा पूरा का पूरा तो इसका मतलब ये हुआ कि IGST वो एक अलग tax नहीं है IGST जो है ये एक interim tax है जिसको हम कहते है washout tax washout tax इसलिए के रहे कि IGST की कोई अपनी अस्तित्व है ही नी वो washout हो जाएगा IGST अपने आप में कोई tax है ही नी normally IGST कौन पे करेगा businessman जब वो एक state से दूसरे state में mall shift करेगा तब वो business man pay करेगा और उसकी वो credit ले लेगा तो finally IGST की कोई income सरकार को नहीं होने वाली है IGST की कोई अपनी income सरकार को नहीं होने वाली है income जो होगी सरकार को वो CGST और SGST की होगी पूरी के पूरी input tax credit ले लेगा वो IGST की अपनी जब भी tax liability आएगी उसके सामने कुछ ऐसे transaction हो सकते है B to C transaction जैसे दिल्ली से सब्सक्राइब नोर्थ इस्ट नागालेंड का कोई आदमी दिल्ली में आया और दिल्ली से एक TV खरीद के चला गया तो वो अगर बताएगा कि मैं नागालेंड ले जा रहा हूँ ट्रांसपोर्ट कर रहा है अपना ट्रांसपोर्ट में अगर भेज रहा है नागालेंड तो IGST लगके जाएगा अगर वो बता नहीं रहा है कि मैं नागालेंड में ले जा रहा हूँ तो वो तो स्टेट का ही दिली का ही SGST और CGST लगेगा तो उस केस में IGST जो पे करके कर नगलेंड में TV ले जा रहा है वो IGST की क्रेडिट कोई लेगा नहीं लेकिन वो पढ़ा रहेगा सरकार के पास उसका विवाजन स्टेट और सेंटर के बीच में इकवल हो जाएगा अगर ऐसा कोई IGST पढ़ा रहेगा सरकार में तो उसका विवाजन बहुत छोटी ऐसी अमाउंट होगी नोर्मली गूड्स का एक स्टेट में से दूसरे स्टेट में ट्रांसफर सिर्फ व्यापारी लोग ही करते है तो व्यापारी लोग IGST पे करेंगे और उसकी क्रेडिट ले लेंगे तो IGST में कुछ बचेगा नहीं IGST is not a separate tax पहले जो था CST था Central sales tax You'd be surprised कि Central sales tax 2% के इसाब से भी स्टेट की इंकम 50-60,000 करोड है 2% के इसाब से भी CST की इंकम वो 50-60,000 करोड का पूरा बोज consumer के उपर जा रहा था additional tax जा रहा था CST का Central sales tax का वो पूरा बोज अब मिख जाएगा अब IGST पे करना पड़ेगा लेकिन IGST is a without tax वो तो हम इसलिए ले रहे कि भी कुछ तो tax सरकार के आद में आ जाए उसके बाद वो किस स्टेट में ले जाए जो करना है करे लेकिन हमारे पास उतना ही tax आ गया जितना हमको मिलना चाहिए तो इदर उदर नहीं चला जाएगा पहले यह करते थे कि CST जब बना होता था तो सरकार को C form बरके यह बोलता था कि भी हम तो CST में इसको इंटर स्टेट ले जा रहे और वो दूसरे स्टेट में माल पहुंचता ही नहीं था उसी स्टेट में वो माल को दूसरे सिटी में उतार के उसी स्टेट में बेश देते थे तो जिस आइटम के ओपर 14% स्टेट का टेक्स रेट था उसके ओपर वो 2% CST परके छूट जाता था अब यह नहीं होगा अब पूरा का पूरा टेक्स उसको बना पड़ेगा तब वो दूसरे स्टेट में माल ले जा सकते है उसके बाद उसकी जिमेवारी अगर वो वहाँ पर दूसरी बार बेशता है तो जो CGST और SGST के लाइवलेड़ी उसको प्यकरने के लिए IGST उसकरेगा वना IGST तो सरकार के पास आई गया है तो इस तरह का यह tax है IGST दूसरी एक विशेस बात यह है कि जब foreign territory से कोई भी माल आएगा तो IGST लगेगा Custom duty तो अलग है Custom duty is not getting merged in GST Please remember Custom duty का जो कारोबार है वो तो अलग चलता ही रहेगा उसको GST में नहीं मर्च कर है Custom duty जो है वो domestic industry के production के लिए अलग से सरकार डालती है वो तो रहेगा टेरीफ जिसको बोलते है Custom tariff वो रहेगा लेकिन Custom duty के उपरांत उस commodity पे domestic industry में GST council ने जो भी rate decide किया है उतना ही रकम IGST के रूप में हम ले लेंगे उनसे फिर अगर व्यापारी वो चीज को import कर रहा है और फिर वो CGST SGST पे करने के liability आती है दुबारा जब इंडिया में sale करेगा तो उसमें से वो IGST का credit उसको मिल जाएगा लेकिन सबसे पहले तो import के time ही IGST लग जाएगा अब ये सबसे महत्वपूर्ण change making इंडिया के लिए है मैं आपको बता दू कैसे क्योंकि अब तक जो था वो ये था कि हम exercise duty के equivalent CVD लगा रहे थे exercise duty जो local industry पे था उसके equivalent हम CVD लगा रहे थे उसके अलावा सिर्फ 4% SAID special additional duty लगा रहे थे ये जो 4% SAD लगा रहे थे उसका मतलब ये था कि state government की जो wet देनी पड़ती है local industry को उसके बदले में हमने 4% SAID डाला था अब वो 4% वो actually state government तो 14% rate ले रहे ये wet का लेकिन सिर्फ 4% देने के बाद वो माल इंडिया में आ सकता था तो अब ये नहीं होगा domestic industry के उपर जितना tax का बोज है उतना ही इंडिया को बल मिलेगा की नहीं बल मिलेगा इससे मेकिन इंडिया को इससे बल मिलेगा तो ये एक perfect system हो जाएगी कि local industry जितना tax पे कर रहा है उतना ही इंपोर्टेट वाले भी पे कर रहा है ताकि दोनों के बीच में अंतर नहीं रहे है पहले ये था कि इंपोर्टेट माल सस्ता पड़ता था और domestic माल जो है उनको बेचारे को तकलिप पढ़ रही थी इंपोर्टेट के सामने टिकने के लिए तो this is a very significant change that is going to be brought about IGST लगाने से इंपोर्टेट माल के उपर जिस तरह से state के अंदर state GST है उस तरह से union territory के अंदर भी union territory GST लगेगा तो union territory के अपने खर्चे चलाने के लिए जो tax लगता है वो union territory GST होगा और वो भी equivalent to state GST होगा cGST plus union territory GST union territory में लगेगा और उसका जब भी आप कोई एक state से दूसरे state में या एक state से दूसरी union territory में अगर माल ले जा रहा है तो IGST देना पड़ेगा इसलिए ये pictorial जो representation है उसमें arrow दिखा रहे हम कि important माल आएगा तो भी IGST देना पड़ेगा एक state से दूसरे state में जाएगा तो भी IGST देना पड़ेगा एक माल बनाया वहां से लेके चार state में घूमने के बाद पांचवे state में अगर कंजूमर के पांच पहुँचा तो भी इसका पूरा audit trail कंप्यूटर में रहेगा ये इसकी benefit है IGST की ओके नेक्स्ट वीडियो पसंद आया तो YouTube पर like का बटन जरूर दबाईए और share करना मत बुलिए